नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैंने अपने एक वीडियो में आप लोगों से पूछा था कि क्या आप लोगों को मेरा हेयर केयर टिप्स जानना है तो बहुत सारा पॉजिटिव कमेंट आया था। काफ़ी लोगों ने पूछा था मुझे कि क्या है आपका टिप्स, प्लीज़ शेयर करिए ना। तो वही शेयर कर रही हूँ। आपको पहले ही बता देती हूँ कि कोई भी फैंसी टिप्स नहीं है मेरा, जो घर में होता है घरेलू वही सब करती हूँ मैं, बाहर कुछ नहीं करती हूँ मैं। जो हमारी दादियों ने, नानियों ने, मम्मी जो करती हैं वही करती हूँ। तो वही आप लोगों को शेयर कर रही हूँ। सोचा मैंने कि शायद इससे किसी का फ़ायदा होता है तो क्यों ना शेयर कर दूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, मार्केट में अगर आप जाओगे बाहर तो इतने सारे ऑप्शन है, हमेशा नया नया कुछ ना कुछ नया टेक्निक है, नई प्रोडक्ट सामने आते हैं। तो मैंने क्या सोचा है कि हम लोग जो घर में इजीली अवेलेबल है उसके ऊपर ही अपने ऊपर ट्राई करें। जैसे कि हम लोगों को फॉलो करने में इजी पड़े, वो डेली लाइफ में हम लोग वो कर सके। तो मेरा तो वैसे ही सिंपल रूटीन रहता है, तो वही बताती हूँ मैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी मेंटल हेल्थ, मतलब आपका स्ट्रेस लेवल कितना है। आप बहुत ज़्यादा अगर स्ट्रेस रहता है आपका, या आप पैनिक रहते हो, या गुस्सा रहते हो, या फिर थोड़े दुखी हो दिल से, ऐसे रहेंगे तो भी बहुत असर पड़ता है हमारे हेयर पे और हमारे स्किन की हेल्थ पे। तो पहले तो आपको अपना स्ट्रेस लेवल थोड़ा कम करने की कोशिश करिए, क्योंकि स्ट्रेस लेकर तो आपका काम वैसे भी कुछ बनने वाला है नहीं, तो कम ही लीजिए, कम करिए उसको। सबसे ज़्यादा मेंटल हेल्थ अच्छी करिए, खुश रहिए, अपने परिवार के साथ, अपने दोस्तों के साथ बातें करिए। तो ना इसके लिए सबसे अगर देखा जाए ना मेंटल हेल्थ के लिए, तो आप मेडिटेशन करिए। यूट्यूब में ना गाइडेड मेडिटेशन इतने अच्छे अच्छे मिल जाते हैं ना, आप उसको लगाइए, बस दस मिनट हो सके तो पंद्रह मिनट या दस मिनट, कोई भी जब आपको सुटेबल टाइम लगता है, आप जब फ्री हो तब बैठकर ये करिए। मैंने भी अभी तीन चार महीने ही हुए स्टार्ट करके, पर मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है। मतलब इतना अंदर से आपको पीस फील होगा ना, तो आप ज़रूर ट्राई करिए। और दूसरा पॉइंट है मेरा डाइट। तो डाइट में जो है ना, अच्छे विटामिन्स वाले, अच्छे मिनरल्स वाले जो भी फूड है ना, वो आप खाइए, कोशिश करिए उनको खाने की। इंटरनेट में इतनी सारी जानकारियाँ हैं, आप उसमें से कोई भी देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, जो आपको सुटेबल है, जो आपके बजट में है, वो खरीदिए, मार्केट से लाइए और खाइए। आपको भी अच्छा लगेगा कि आप खुद के लिए कुछ कर रहे हैं। तो ये दो पॉइंट थे जो सबसे ज़रूरी है, उसको सबसे पहले अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिश करिए और उसके बाद स्टार्ट होता है मेरा रूटीन। तो देखिए, अगर मुझे बाल धोना होता है ना, सबसे पहले तो मैं ऑयलिंग ज़रूर करती हूँ। कल सुबह अगर मैं बाल धो रही होंगी तो आज मेरी ऑयलिंग ज़रूर हो जानी है रात को। मैं वीकली दो बार शैम्पू ज़रूर करती हूँ।
अगर ये गर्मियों में मुझे ऐसा लगा कि बाल चिपचिप हो रहे हैं तो फिर शायद तीन बार हो जाएगा, लेकिन दो बार तो रहता ही है डेफिनेटली। जैसे hairoiling कर लेती हूँ, दूसरे दिन जो बाल के लिए, आपके बालों के लिए जो सूटेबल है, माइल्ड शैम्पू है, जो आपके बाल का किस तरह का आपका बाल है, कैसा उसका टेक्सचर है, उसके अनुसार आप अपना शैम्पू जो भी आपका प्रोडक्ट है वो सिलेक्ट करिए और उससे बाल धोइए। मैं ऑयलिंग के लिए तो ये एक आंवला तेल <laughs> बचपन से इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, और ये दूसरा जब मुझे लगता है ड्राई हो रहा है तो ये कोकोनट ऑयल यूज़ कर लेती हूँ मैं। तो बस ये दो। और कभी-कभी मेरा मन किया थोड़ा बहुत अलग यूज़ करना तो फिर मैं कभी-कभी चेंज कर लेती हूँ, बट मैं स्टिक रहती हूँ इन्हीं दो ऑयल। और एक बात कहना चाहूँगी, अगर मुझे अर्जेंटली बाल धोना पड़ गया और मैंने ऑयलिंग नहीं किया है तो मैं क्या करती हूँ, मेक श्योर करती हूँ कि मैं अपने बालों में कंडीशनर ज़रूर लगाऊँ, तो बाल जो है ना फ्रीजीनेस जो है ना वो चला जाता है। ये बाल धोते वक्त है ना गर्म पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत करिए, बंद ही कर दीजिए। हो सके तो ठंडे पानी से ही बाल धोइए, अगर नहीं तो गुनगुना पानी बेहतर रहेगा। महीने में एक बार मैं हेयर मास्क लगाती हूँ जो घर पे ही बना होगा। मैं सबसे ज़्यादा जो हेयर मास्क लगाती हूँ जो मुझे इजी लगता है बनाने के लिए, तो एलोवेरा का लीफ लेती हूँ, उसका जेल निकाल कर उसमें हनी, ऑलिव ऑयल, इसको अच्छे से मिक्सी में पीस लेती हूँ और उसके बाद अपने बालों में लेंथ में बहुत अच्छे से कवर करके जूड़ा बना के रख देती हूँ। एटलीस्ट एक घंटा तो लग ही जाता है मेरे बाकी सब काम होते होते, एक घंटे में वो सेट हो जाता है और फिर मैं hairwash कर लेती हूँ अपने रेगुलर शैम्पू से। तो आप लोग भी देखिए आप लोगों को कौन सा सूट करता है हेयर मास्क। मैं केमिकल वाला तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती हूँ। मैंने सच बताऊँ तो मैंने आज तक अपने बालों के लिए कोई भी ट्रीटमेंट नहीं लिया है, कभी कोई कलर भी नहीं लगाया है। जो भी ये मेरा नेचुरल हेयर है और उसका मैं टेक केयर घर पे करती रहती हूँ कुछ ना कुछ, बाहर तो मैं कुछ नहीं करती हूँ। और आप लोगों को भी बताना चाहूँगी कि आप भी ज़्यादा केमिकल ट्रीटमेंट करना कम ही कर दीजिए। और दूसरा, आप जो हीटिंग टूल्स यूज़ करते हैं उसे भी थोड़ा कम करेंगे तो अच्छा रहेगा, उससे भी बाल डैमेज होते ही हैं। हेयर मास्क की बात कर रही थी मैं, तो बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप चाहे तो बनाना लगा सकते हैं, बनाना और हनी दोनों को अच्छे से मिक्सी में पीस लीजिए, उसे लगाइए। कर्ड है, दही, वो आप लगा सकते हैं। अगर आपको कंफर्टेबल है तो एग भी लगा सकते हैं। आप इंटरनेट में देख सकते हैं, बहुत सारे डीआईवाई मिल जाएंगे आपको, तो आपको जो सही लगता है, सूटेबल लगता है, आप ज़रूर ट्राई करिए। चलिए, अब हमने ऑयलिंग कर ली है, अब उसके बाद हमको हमारे बाल को धोना है। तो किस तरह से धोना वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। मैंने देखा है इतने सारे लोग हैं ना, बहुत सारा शैम्पू लेंगे पूरे स्कैल्प में और पूरे आपके हेयर की लेंथ में इतना सारा शैम्पू लगा देते हैं, तो ये बहुत ही गलत मेथड है। पता है, शैम्पू अगर आप पूरे लेंथ में लगा रहे हो ना तो आपकी लेंथ है ना वो धीरे धीरे कमज़ोर होती है और वो ना ड्राई होती है और जल्दी टूटने लगती है। तो लेंथ को इतने ज़्यादा शैम्पू की ज़रूरत नहीं होती है, सबसे पहले मैं यही बताना चाहूँगी। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने स्कैल्प को अच्छे से मसाज करके जितना शैम्पू लगता है वो स्कैल्प में अच्छे से साफ़ करना है आपको। और उसके बाद अगर आपको लगता है तो थोड़ा सा शैम्पू लेके आपके लेंथ को कवर करना है आपको। ज़्यादा शैम्पू लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती है। तो जो आपका झाग ऊपर से आएगा ना, उसी को आपको नीचे तक लेकर आना है। तो ऐसे करके माइल्डली एकदम जेंटल होना है आपको अपने बालों के साथ और फिर उसको रिंस करना है अच्छे से। और जब आपका बाल धोकर हो जाए तो आपको क्या करना है बाल जो है ना, बहुत सारे लोग हेयर ड्रायर यूज़ करके सुखाते हैं, जो बहुत ही गलत है। अगर आपको अर्जेंटली कहीं जाना है तो कभी कभी आप डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन आपको डेली बिल्कुल भी नहीं करना है। मैं तो हेयर ड्रायर इतना इस्तेमाल करती ही नहीं हूँ, बिल्कुल ही नहीं करती हूँ। <clears throat> मैं क्या करती हूँ, मेरा कॉटन का जो दुपट्टा होगा, आप टावल भी ले सकते हैं कॉटन के <clears throat> एक्सक्यूज़ मी कॉटन के दुपट्टे को अच्छे से मैं अपने पूरे बालों में बाँध लेती हूँ, आपने मेरे वीडियोस में भी देखा होगा। तो वो उसी से बाल जो है ना मेरे सूख मतलब पानी तो पूरा निकल ही जाता है और जो मॉइस्चर है वो रहेगा, बालों में ही रहेगा। और उसके बाद जब आपका बाल 80 परसेंट सेवेंटी एटी परसेंट सूख जाएगा ना तो मैं क्या करती हूँ जो मेरे पास एलोवेरा जेल होता है और ऑलिव ऑयल, इन दोनों को थोड़ा थोड़ा सा लेकर अच्छे से हाथ में मिक्स करके ना सीरम बना लेती हूँ। और वो गीले बालों में मैं हल्के हाथों से जेंटली अपने बालों में लेंथ में लगा लेती हूँ। तो फ्रीजीनेस जो है ना वो पूरी तरह चली जाती है और मैं मार्केट का सीरम इतना यूज़ नहीं करती हूँ, आपको बताया है। कभी कभी अगर मैं कहीं बाहर जा रही हूँ तो कर लूँ, नहीं तो मैं यही फॉलो करती हूँ। तो इससे बाल है ना सिल्की भी लगते हैं, शाइनी भी लगते हैं और मैनेजेबल भी हो जाता है। अपने बाल को समय समय पर ट्रिम करते रहिए। मतलब तीन या चार महीने में कम से कम आपको बालों को ट्रिम करना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपके जो बाल दो मुँहे हुए हैं या नीचे से ड्राई हो गए या थोड़े टेढ़े मेढ़े से लग रहे हैं, वो सब परेशानी चली जाती है। तो ट्रिम करना बहुत ज़रूरी है, तो वो ज़रूर करिए। रात को सोते हैं तो बालों को ना अच्छी तरह से चोटी करिए। मैं तो चोटी ही करती हूँ और चोटी ऐसी होनी चाहिए, ज़्यादा लूज़ भी नहीं होनी चाहिए, ढीली नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा टाइट भी नहीं होनी चाहिए। नॉर्मल चोटी करके सोना है जिससे बाल टूटते नहीं है, ख़राब भी नहीं होते, तो ये ज़रूर करिए। और गीले बालों में बिल्कुल भी कंघी मत करिए। जो गीले बाल होते हैं ना बहुत कमज़ोर हुए रहते हैं, तो उसको आप लोगों को बहुत जेंटल केयर करना है। तो गीले बालों में कंघी नहीं करना है, ज़्यादा टूटते हैं उसकी वजह से। अगर आप बाहर जा रहे हैं, धूप में ज़्यादा आपको बाहर निकलना पड़ता है, तो क्या करिए, अपने अच्छा सा कोई हैट अगर हो सके तो हैट, नहीं तो स्कार्फ बाँध लीजिए, अपने बालों को पूरा कवर करिए, क्योंकि धूप की वजह से भी बाल ख़राब होते हैं। अपने बालों के साथ जेंटल रहिए, ख्याल रखिए उसका, खुद का ख्याल रखिए। तो ये मेरा रूटीन है और यही आपको बताना चाहती थी, तो ये वीडियो का मकसद भी यही था। बहुत ही बेसिक रूटीन है मेरा। मैंने बेसिक इसीलिए रखा है कि ताकि मैं इसको हमेशा फॉलो कर सकूँ, क्योंकि देखिए हम लोग अट्रैक्ट होकर नया नया चीज़ ले भी लेते हैं और कुछ दिनों तक कर भी लेते हैं, उसके बाद वो प्रोडक्ट भी कहीं पड़ा रहता है और हमें भी बिल्कुल इच्छा नहीं होती उसकी तरफ़ दोबारा देखने की। तो ऐसा ही करना अच्छा रहता है कि भाई बेसिक रखो और जिसे आप काफ़ी दिनों तक आगे कंटिन्यू कर सके। तो मैं यही सोचकर मेरा बेसिक सा रूटीन करती हूँ। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा ये रूटीन। अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.